हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही tasty spicy paneer mayonnaise sandwich. Friends, ये बहुत ही स्पाइसी और चटपटी सी है, जिसको मैंने बिना सैंडविच मेकर के तवे पर बनाया है, जो बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और ये मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के बॉइल्ड और मैश किए हुए आलू ले लिए हैं, ये इसमें डाल देते हैं। और ये मैंने यहाँ पर एक गाजर को इस तरह से बारीक ग्रेट कर लिया है, ये इसमें डाल देते हैं। आप चाहे तो बारीक चॉप करके भी इसको डाल सकती हैं। थोड़ा सा मैंने अपने पत्ता गोभी ले लिया है, जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। सब्जियों को आप इसमें बारीक से बारीक चॉप करें। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल देते हैं। और थोड़ी सी मैंने यहाँ पर फ्रोजन मटर ली है, ये इसमें डाल देते हैं। और थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे। और दो चम्मच हम इसमें मायोनीज डाल देते हैं। ये मैंने यहाँ पर एगलेस मायोनीज ली है, आप चाहे तो एग वाली भी ले सकती हैं। तो अब हम इसमें आधी चम्मच चाट मसाला डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा चटपटा टेस्ट आएगा। और एक तिहाई चम्मच नमक डालेंगे। नमक हमें हिसाब से ही डालना है, क्योंकि चाट मसाला भी नमक होता है और मायोनीज में भी नमक होता है। आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम इसमें मिला देते हैं। फ्रेंड्स, आपके पास जो भी सब्जियां अवेलेबल हैं वो आप इसमें ले सकती हैं, कोई भी सब्जी आप इसमें से हटा भी सकती हैं। और ये हमारी स्टफिंग बन गई है। तो ये मैंने यहाँ पर चार ब्रेड के स्लाइस ले लिए हैं। तो अब हम दो ब्रेड के स्लाइसों को इस तरह से रख लेंगे। तो अब हम एक ब्रेड के स्लाइस पे टमाटो सॉस लगाएंगे। अच्छे से इसको फैला देती हैं। आप चाहें तो ग्रीन सॉस भी लगा सकती हैं, बट मैं इसको थोड़ा सा ज़्यादा अलग सा और थोड़ा स्पाइसी सा बना रही हूँ। और एक ब्रेड पे हम यहाँ पर शेजवान सॉस लगाएंगे। फ्रेंड्स, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, बट आ, आप एक बार इस तरह से ज़रूर बना के देखें, बहुत ही स्पाइसी सी और बहुत ही चटपटी सी बनेगी। अगर आप बच्चों के लिए बना रही हैं तो आप इसको स्किप कर दें, तो आप दोनों ब्रेडों पर टमाटो सॉस ही लगा सकती हैं। तो इस तरह से अच्छे से इनको फैला देंगे। और मैंने सॉस को अच्छे से दोनों ब्रेडों पर फैला दिया है। तो अब हमने जो स्टफिंग बना के रखी है उसमें से हम स्पून भर के अच्छे से इस पर स्टफिंग लगा देंगे। फ्रेंड्स, पाँच से दस मिनट में बन के तैयार हो जाती है, बहुत ही टेस्टी होती है खाने में। तो अभी मैं इसको थोड़ा सा हेल्दी बना रही हूँ, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर कुछ टमाटरों को इस तरह से स्लाइस में कट कर लिया है। इनको हम इसमें इस तरह से लगा देते हैं।
और कुछ मैंने यहाँ पर एक खीरे के टुकड़े ले लिए हैं, इनको भी हम इसमें लगा देंगे। आप चाहे तो इसकी जगह इसमें वो प्याज भी लगा सकती हैं। और थोड़ा सा इसमें ये पनीर लगा देते हैं और अच्छे से इनको प्रेस कर देंगे। और ये हमारी एक सैंडविच इस तरह से बन के तैयार हो गई है। तो इसी तरह से हम और बाकी सैंडविच बना लेंगे। तो अब हम गैस ऑन करके एक तवा रखेंगे और इस पर हम थोड़ा सा बटर लगा देते हैं, अच्छे से इसको मेल्ट होने देते हैं। और ये देखिए बटर अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो अब हम इसमें अपनी ये सैंडविच को रख देंगे और अच्छे से अब इसको हम दो मिनट के लिए कवर करके सेक लेते हैं। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो ही रखेंगे। दो मिनट के बाद अब हम इसको चेक कर लेते हैं। तो थोड़ा सा बटर हम इस पर ऊपर से लगा देंगे। आप चाहें तो बटर की जगह इस पर घी या ऑयल भी लगा सकती हैं। तो अब हम इसको पलट देते हैं। ये देखिए कितना अच्छा सा इसका कलर आ गया है, बहुत अच्छे से सिक गई है फ्रेंड्स ये। तो अब हम इसको फिर से कवर करके दो मिनट के लिए और सेक लेते हैं। और ये देखिए ये सैंडविच हमारी दोनों साइड से अच्छे से सिक गई है, बहुत ही क्रिस्पी बनी है। तो अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो इसी तरह से हम बाकी सैंडविचों को भी सेक लेंगे। तो अब मैं यहाँ पर आपको एक सैंडविच को कट करके इस तरह से दिखाती हूँ। ये देखिए, वाह कितनी स्पाइसी लग रही है, बहुत ही चटपटी और बहुत हेल्दी भी है। तो आप इस सैंडविच को एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत जल्दी बन जाती है। आप इसको टमाटो सॉस या हरी चटनी के साथ सर्व कर सकती हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।